Friends, AutoCAD mechanical practice session में आज हम जो ड्राइंग बनाने वाले हैं देखते हैं हम उसको। तो आज का जो हमारा ड्राइंग पार्ट है उसमें हम इस ऑब्जेक्ट को जो है इसकी थ्री डी मॉडलिंग करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इस इमेज को कॉपी कर लेते हैं। तो यहाँ से हमने इस इमेज को कॉपी करा। कॉपी करने के बाद then हम हमारे ऑटोकैड स्क्रीन पर जाते हैं और इसे क्या कर लेते हैं, पेस्ट कर लेते हैं। ठीक है, पेस्ट करने के बाद किसी भी लोकेशन पर आप इसे पेस्ट कर सकते हैं और जितना आपको इसका साइज चाहिए उतने पे आप इसे जीरो एंगल के साथ जीरो इंटर करके आप इसे ला सकते हैं। इसी के साथ साथ हम क्या करेंगे, हमारी दूसरा जो पार्ट है वो भी हम स्टार्ट करेंगे। दूसरी ड्राइंग लेंगे जहां पर हमने स्टार्ट करना है। तो हमने यहाँ पर न्यू ड्राइंग पर क्लिक करा। न्यू ड्राइंग क्लिक करने के बाद हम कहाँ पर जाएंगे, हम जाएंगे व्यू में। जैसा कि आप यहाँ पर ऊपर देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर वाले पोर्शन में व्यू, हम यहाँ पर व्यू पर क्लिक करते हैं। ठीक है, और यहाँ पर व्यू पर जाने के बाद हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे होंगे टाइल्स वर्टिकली। इंटरफेस पर अगर आप जाएंगे टाइल वर्टिकली, ठीक है, तो यहाँ पर हम टाइल वर्टिकली पर क्लिक करते हैं। तो देखिए ये सारे के सारे जो है हमारे यहाँ पर वर्टिकली हमें शो होने लग गए। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, हमारा इस साइज को बढ़ा लेते हैं जिस पर हमारा वर्किंग स्पेस है, इसको हम थोड़ा सा स्क्रीन को क्या कर लेते हैं, हम इसका साइज बढ़ा लेते हैं। तो हमने वर्किंग स्पेस का साइज बढ़ा लिया है, इसका हम कुछ और साइज रख लेते हैं। ठीक है, और यहाँ जहां पर आप क्लिक करेंगे उसमें आप आ जाएंगे स्क्रीन के अंदर। तो मैं यहाँ पर इस, देखता हूँ इसमें। ठीक है, तो यहाँ पर इसको भी हम इस ड्राइंग को जो बनाएंगे वो हम इसके टॉप व्यू से बनाएंगे। तो आइए हमारा यहाँ पर हमने देखिए टॉप व्यू अगर लिया हुआ है, अगर टॉप व्यू नहीं है तो आप यहाँ से उस व्यू को क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर आपको मल्टीपल व्यूज दिखाई दे रहे हैं, हम टॉप व्यू से इसे बनाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस सर्कल के साथ, सेंटर वाले सर्कल के साथ। तो यहाँ पर देखिए इस सर्कल का जो रेडियस है, ठीक है, अगर इंटरनल वाले का डायमीटर देखेंगे तो 100, बाहर वाले का 120 एंड सबसे आउटर वाले का कितना है 150। तो हम यहाँ पर इसे ऐसे ही करते हैं। आ, सबसे पहले हमने लिया सर्कल, इसका कमांड का शॉर्टकट है सी, या आप यहाँ से भी ले सकते हैं सर्कल सी। ठीक है, जहां से आप यूज करना चाहे तो मैं यहाँ से लेता हूँ सर्कल सी। सी लेने के बाद हमने इसको क्या करा, हमें डायमीटर देना है तो हमने राइट क्लिक करा। ठीक है, माउस का राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर माउस का राइट क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पर, या नीचे आप देख सकते हैं डायमीटर। तो यहाँ पर देखिए डायमीटर, और डायमीटर देने के बाद हम इस डायमीटर की वैल्यू को एंटर करेंगे। तो डायमीटर हमारे पास कितना है यहाँ पर, सबसे पहला जो सर्कल है उसका डायमीटर है 100 है, तो हमने 100 लिया। If in case कभी आपकी ड्राइंग में ऐसा हो जाता है कि आपको ये जो है ड्राइंग है ये दिखाई नहीं देती है, ठीक है, अगर आपको ये विजिबल नहीं हो पाती है तो इसके लिए शॉर्टकट है जेड एंटर ई एंटर, इसे हम बोलते हैं जूम एक्सटेंड। जूम एक्सटेंड में होता क्या है, आपका ऑब्जेक्ट कहीं पर भी होगा वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएगा। तो मैंने इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लिया है, ठीक है। वापस मैं सर्कल लेता हूँ सी, सी लेने के बाद इसका सेंटर, ठीक है। अगर सेंटर विजिबल ना हो तो आप इस सर्कल के जो पेरीफेरी इस पर ले जाएंगे तो ये सेंटर विजिबल हो जाएगा, ठीक है। सेंटर लिया, सेंटर लेने के बाद वापस हमें क्या चाहिए, डायमीटर। इस बार डायमीटर हमारा कितना है, नेक्स्ट डायमीटर है हमारा 120, हमने 120 इंटर करा। सिमिलरली नेक्स्ट सर्कल है हमारा, ठीक है, और यहाँ पर हमारा डायमीटर कितना है 150, तो डायमीटर और हमने यहाँ पर वैल्यू दी 150, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इस दोनों सर्कल से यहाँ पर डिस्टेंस कितनी है, यहाँ पर हमारी 150 mm है। यहाँ पर देख सकते हैं अगर इस साइड पर 150 mm, ठीक। तो यहाँ पर हमने क्या करा, हम चाह आप अलग-अलग वे से उसे वर्क कर सकते हैं। मैं देखिए आपको एक और तरीके से वर्क करके बताता हूँ। ये जो सर्कल है इसका डायमीटर कितना है 50, तो हमने एक सर्कल बनाया, सी इंटर लिया, ठीक है, और इसका डायमीटर लिया हमने कितना 50, कितना 50। 50 लेने के बाद इस सर्कल को हमने सेलेक्ट करा। हम मूव कमांड यूज करेंगे, मूव के लिए शॉर्टकट है एम, एम इंटर, एम लिया, एंटर करा, सेंटर को हमने पिक करा, सेंटर को पिक करेंगे यानी सेलेक्ट करेंगे माउस के लेफ्ट से सेलेक्ट करा, और इसके बाद इस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में आपको लेके जाना है, तो देखिए वापस आपको डायरेक्शन फिक्स करना है, तो हम क्या प्रेस करेंगे, F eight ortho mode on कर लेंगे। ऑर्थो मोड ऑन करा तो देखिए 90 डिग्री पर क्या हो गया, फिक्स हो गया हमारा, ठीक है। यहाँ पर जैसे कि आप देख पा रहे होंगे ऑर्थो मोड जो हमने ऑन करा है, इसका शॉर्टकट क्या है, एफ एट, ठीक है, एफ एट। अब यहाँ से सेंटर से सेंटर डिस्टेंस अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो ये कितनी है, 150 एम एम, ठीक है। तो हमने यहाँ पर कितना लिया, 150 एम एम, ठीक है। और सिमिलरली हमने यहाँ पर दूसरा सर्कल भी बना दिया है। दूसरा सर्कल जो है वो 80 डाया का है, तो हमने सर्कल कमांड लिया, सी सेंटर लिया, और यहाँ पर हमने डायमीटर लिया कितना, 80, ठीक है। 80 लेने के बाद जो है हमें यहाँ पर ये टेंजेंट सर्कल यहाँ पर बनाना है, एक टेंजेंट, ठीक है। तो आप यहाँ पर डायरेक्ट जाके टेंजेंट सर्कल भी ले सकते हैं, टी टी आर जिसको बोलते हैं हम टेन टेन रेडियस, ठीक है। तो यहाँ पर हमने फर्स्ट टेंजेंट, सेकंड टेंजेंट को सिलेक्ट करा, ठीक है। उसके बाद हम इसका रेडियस देंगे, रेडियस है इसका 100, 100 एंटर करा, ठीक है। और वापस हम इस ऑब्जेक्ट को क्या कर देंगे, ट्रिम कर देंगे। तो ट्रिम के लिए शॉर्टकट है टी आर, ठीक है, टी आर हमने एंटर करा, और एक और बार हम क्या करेंगे, एंटर करेंगे और इस ऑब्जेक्ट को क्लिक करके इसे ट्रिम कर देंगे, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट ट्रिम हो गया। अब हम इसे क्या कर सकते हैं, हम इसे मिरर कर सकते हैं। मिरर करने के लिए क्या करना है आपको, सिंपल सा वर्क, इसको ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा, मिरर के लिए शॉर्टकट है एम आई, एम आई हमने एंटर करा, इसका सेंटर पॉइंट सेलेक्ट करेंगे, इसका सेंटर और इसका सेंटर, ठीक है। और उसके बाद सेलेक्ट करने के बाद एंटर, ठीक है। तो देखिए आपका ऑब्जेक्ट पूरा का पूरा क्या हो गया, मिरर हो गया। सेम हम ये पूरा ऑब्जेक्ट इस तरफ क्या कर देते हैं, इसे मिरर कर देते हैं। तो हम होल ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते हैं, एम आई हमने लिया और एंटर, ठीक है। फिर वापस हमने सेंटर सेलेक्ट करा, ठीक है, और ये देखिए तो ये हमारा टू डी में ऑब्जेक्ट हमारा बनके तैयार हो गया है। इस टू डी में ऑब्जेक्ट को बनाने के बाद हम क्या करेंगे, हम जाते हैं वापस हमारा थ्री डी मोड के अंदर। तो थ्री डी मोड के अंदर आप जाने के लिए क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप यहाँ से आइसोमेट्रिक व्यू जिसको हम बोलते हैं, हम आइसोमेट्रिक व्यू में जाएँगे। आइसोमेट्रिक व्यू के लिए सिंपल सा हम यहाँ पर आपको टॉप दिख रहा होगा कॉर्नर में, ठीक है। स्टॉप की जगह पर हम यहाँ पर क्या सिलेक्ट करेंगे, साउथ वेस्ट आइसोमेट्रिक। तो हमारा जो स्क्रीन है ये क्या हो गया है, साउथ वेस्ट आइसोमेट्रिक में चेंज हो गया है। या आप इसे चेंज भी कर सकते हैं, अगर साउथ वेस्ट में नहीं करना है तो आप इसे क्या कर सकते हैं, साउथ ईस्ट भी कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं इसको हम कैसे बनाएँगे। तो यहाँ पर देखिए फर्स्ट वाला जो ऑब्जेक्ट आपको दिख रहा है इसकी कितनी है, 40 हाइट है, और ये टोटल की 70 हाइट है। 70 मीन्स ये बाहर वाला जो पार्ट है इसका, ठीक है। और अगर जो ये हमारा एक्स्ट्रा ऑब्जेक्ट है इसको आप अभी भी क्या कर सकते हैं, ट्रिम कर सकते हैं। सिर्फ आपको क्या करना है, trim T R double enter, ठीक है। तो ये फर्स्ट ऑब्जेक्ट, ये सेकंड ऑब्जेक्ट, ये आपने ट्रिम कर दिया, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आ, तो हम यहाँ पर यूज करेंगे प्रेस पुल, ठीक है। प्रेस पुल यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाला टूल है वो है प्रेस पुल, ठीक है। तो प्रेस पुल हम यूज करेंगे। प्रेस पुल यूज करने के लिए प्रेस पुल पे क्लिक करा, ठीक है। हमने प्रेस पुल पे क्लिक करा, प्रेस पुल कमांड हमारी एक्टिव हो चुकी है। तो आप देखिए हमें अगर ये वाला पार्ट जो है इसको प्रेस पुल करना है तो हम इसके सेंटर में लाएँगे, ठीक है, और इसको हम ऊपर की ओर मूव करेंगे, ठीक है। ऊपर मूव करा और ऊपर हमने इसको हाइट दी 40, एंटर, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसका जो स्टाइल है वो अभी टू डी वायर फ्रेम है, यहाँ पर हम इसे चेंज कर देते हैं। टू डी वायर फ्रेम से हम इसको क्या कर लेते हैं, हम यहाँ पर इसे कर लेते हैं शेडेड विथ एजेस या शेड्स ऑफ ग्रे, जो भी आपको यूज करना है, हम शेडेड विथ एजेस यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए शेडेड विथ एजेस आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर, ठीक है। वापस हम क्या यूज करेंगे, प्रेस पुल। प्रेस पुल हमने वापस लिया, इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करा और इसको हमने कितनी दे दी, 40, एंटर। और ये वाला जो पार्ट है इसको कितना लेना है हमें, या फिर हम पहले इसको ले लेते हैं अंदर वाले को। ये वाली इसकी हाइट है हमारी 70, तो हमने इसको सेलेक्ट करा और इसकी हाइट हमने ली कितनी, 70। और सिमिलरली ये वाला जो बीच का पार्ट है, ठीक है, इसकी हाइट कितनी है, इसकी हाइट है, थिकनेस है हमारे पास कितनी, थिकनेस अगर आप इस स्क्रीन में देखेंगे टोटल तो 40 है, ठीक है। और यहाँ पर कितनी बचती है, 20, तो हम यहाँ पर इसकी 20 थिकनेस दे देते हैं। तो ये देखिए ये आपका ऑब्जेक्ट बन के जो है वो तैयार है। आप इस ऑब्जेक्ट को क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। ठीक है, तो आप इसे भी क्या कर सकते हैं, पूरे में रोटेट करके चेक कर सकते हैं इस ऑब्जेक्ट को। अगर आपको इसको सिंगल ऑब्जेक्ट बनाना है, या भी क्या है सभी इंडिविजुअल ऑब्जेक्ट है हमारे। इसको अगर आपको सिंगल ऑब्जेक्ट बनाना है तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे क्या, यूनियन। यूनियन यूज़ करने के बाद पूरे ऑब्जेक्ट को हम क्या करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, देन एंटर। तो इस तरीके से आप प्रेस पुल देखिए, हमने सिर्फ क्या करा है, हमने थ्री डी की सिर्फ अभी तक एक ही कमांड यूज करी है प्रेस पुल, और हम ये ऑब्जेक्ट प्रिपेयर कर पाए हैं। ठीक है, तो अगर आप two D to three D object बनाएंगे तो आप बहुत आसानी से बना पाएंगे, और अगर आप डायरेक्ट थ्री डी कमांड्स यूज करके बनाना चाहेंगे तो वो थोड़ा सा आपके लिए टिपिकल टास्क होगा। ठीक, अगर आपके और भी कोई क्वेश्चंस हो या आप कोई और डिस्कशन मुझसे करना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, या आप और कोई एक्सरसाइज हैं जिन पर वर्क करना चाहते हैं तो मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा। ठीक है, कमेंट सेक्शन में हम ज़रूर इसे डिस्कस करेंगे। ठीक है, thank you, have a nice day.